हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आप देख सकते हैं मेरे पास एक बॉक्स है। आज मैं इस बॉक्स की unboxing करने वाला हूं। सबसे पहले बॉक्स का ओवरव्यू देख लेते हैं। बिलिंग सेक्शन वगैरह कुछ दिया हुआ है। ये प्रीपेड ऑर्डर तो इसमें प्राइस मेंशन नहीं किया गया है। अब जल्दी से प्रोडक्ट को अनबॉक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छे तरीके से की गई है, जिससे प्रोडक्ट को कोई नुकसान ना हो, अच्छे से ये डिलीवर कर दिया जाए। प्रोडक्ट को आप बाहर निकाल लेते हैं और जानते हैं इसके बारे में। अब ये बॉक्स खाली हो चुका है, इसमें और कुछ भी नहीं है और हमारा प्रोडक्ट बाहर आ चुका है। आप देख सकते हैं इसमें प्लास्टिक की रैपिंग काफ़ी अच्छे तरीके से की गई है। ये प्रोडक्ट मैंने flipkart Smart Buy से ख़रीदा है, जिसका प्रोडक्ट नेम है flipkart smart buy insta hot fan room heater. ये room heater मैंने एट फिफ्टी रुपीज़ में परचेज़ किया है। इस प्राइस रेंज में काफ़ी सारे room heater भी थे, बट मुझे ये चीप एंड बेस्ट लगा, इसलिए मैंने इसे ही परचेज़ किया। ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, approx three hundred to four hundred gram weight होगा इसका। मैंने इसे घर के यूज के लिए ख़रीदा और मेरा कमरा अप्रॉक्स एटीन इंटू फिफ्टीन फीट का है। इसमें कुछ पेपर वर्क भी दिया गया है, जिसमें प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है ये बताया गया है। इस प्रोडक्ट का ओवरऑल लुक और colour combination black and white मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। दोस्तों, इस वीडियो में इस प्रोडक्ट की क्वालिटी, पॉजिटिव एंड नेगेटिव सही बातों को डिटेल से बताऊंगा, इसलिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें। किसी भी room heater में अच्छे सेफ्टी फीचर का होना बहुत ज़रूरी है। चलिए इस room heater की सेफ्टी फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। इसमें ब्लैक सेफ्टी ग्रिल दी हुई है जो कि मेटल की बनी हुई है। साथ ही इसमें स्ट्रॉन्ग बॉडी के लिए हाई ग्रेड प्लास्टिक का भी यूज किया गया है। हीटिंग एलिमेंट के लिए इसमें नाइक्रोम वायर का यूज किया गया है। यह लाइट वेट है, नॉइसलेस है और साथ ही वन ईयर की डोमेस्टिक वारंटी के साथ आती है। इसमें क्विक हीट फीचर्स दिया गया है, जिसमें ब्लोअर द्वारा हॉट एयर प्रोड्यूस होता है। इसमें 15 एम्पियर का प्लग इन सॉकेट दिया गया है और इसकी वायर के लेंथ 1.7 मीटर है। इसमें अच्छे क्वालिटी का पावर इन सॉकेट और कॉपर की वायर दी गई है। इसमें ओवर हीट कटअप फीचर भी दिया गया है। जब आप काफ़ी लंबे समय तक इस room heater को यूज़ करते हैं और ये ओवर हीट हो जाती है तो ये सेल्फ कट आउट हो जाती है। साथ ही एक ऐसा फीचर जिसके बारे में आपको यूट्यूब में सुनने को ना मिले, ऑक्सीजन बर्न। काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक room heater को यूज़ करने से उस रूम का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे ऑक्सीजन बर्न होने लगता है, जिससे ज़्यादा उम्र के लोगों और अस्थमा वाले पेशेंट को सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई होती है। पर इस room heater के साथ आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। इस फीचर के बारे में डिस्क्रिप्शन में कुछ भी नहीं बताया गया है, ये मेरा खुद का अनुभव किया गया है। पावर सप्लाई ऑन करने पर एक से दो मिनट में ही ये 35 से 40 डिग्री हॉट एयर प्रोड्यूस करने लगती है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, इसमें 15 एम्पियर की पावर प्लग इन सॉकेट दी गई है, जो नॉर्मल चार्जर सॉकेट में यूज नहीं हो सकता है। इसके लिए आपको 15 एम्पियर की पावर सॉकेट की ज़रूरत है। यह room heater 2000 वाट का पावर कंज्यूम करती है और इसमें दो मोड दिए गए हैं, इको मोड और हाई टेम्परेचर मोड।
इको मोड में 1000 वाट का हीटिंग एलिमेंट वर्क करता है और हाई टेम्परेचर मोड में 2000 वाट का हीटिंग एलिमेंट वर्क करता है। इसमें दो स्विचेस दिए हुए हैं, एक से आप ब्लोअर फैन की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं और दूसरे से हीटिंग को कम ज़्यादा कर सकते हैं। दूसरे स्विच में दिए गए नंबर वन से आप इको मोड में ऑपरेट कर रहे होते हैं और नंबर टू से हाई टेम्परेचर मोड में यूज कर रहे होते हैं। इसमें एक और खासियत है, सेकेंड स्विच से हीटर को ऑफ कर देते हैं तो यह नॉर्मल ब्लोअर फैन की तरह काम करता है। दोस्तों, मैंने इसे सेवन टू टेन डेज़ यूज किया और मुझे इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई। मैंने इसे per day six to seven hour use किया, जिसमें मुझे ओवर हीटिंग वाली कोई भी दिक्कत सामने नहीं आई। पाँच से छः घंटे यूज़ करने पर भी इसमें सेफ्टी ग्रिल उतनी ज़्यादा गर्म नहीं हुई जिससे कि मेरा हाथ जल जाए। मुझे ये प्रोडक्ट पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। अगर इसके नेगेटिव पॉइंट के बारे में बात करें तो मुझे इसमें एक ही नेगेटिव पॉइंट नज़र आया, इसमें पावर इंडिकेटर का ना होना। अगर आपको किसी और नेगेटिव पॉइंट के बारे में पता चले तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसके ब्लोअर के फैन में कॉपर की वायर का यूज़ किया गया है। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें। ऐसी और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस प्रोडक्ट से रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कर सकते हैं। मैं जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। Thank you.